हेलो दोस्तों, स्वागत है आपका online classes 2.0 में। और आज हम इम्पॉर्टेंट मार्च के current affairs देखेंगे जो हमारे एग्ज़ाम के पॉइंट ऑफ व्यू से बहुत इम्पॉर्टेंट है। और अगर आपको मेरा ये वीडियो पसंद आए तो प्लीज़ लाइक करें, शेयर करें एंड सब्सक्राइब करें। तो स्टार्ट करते हैं हम आज के मार्च के current affairs को हम इस वीडियो में कवर करते हैं। ओके, हमारा फर्स्ट क्वेश्चन दे रखा है, कौन व्यक्ति हाल ही में भारतीय खाद्य निगम के नए चेयरमैन व एमडी बने हैं? ठीक है, हमें ये बताना है कि भारतीय खाद्य निगम के कौन नए चेयरमैन और एमडी बने हैं। ए है अतीश चंद्र, बी है राजेश धवन, सी गणेश दिनकर या डी जमन चौधरी। तो याद रखना, अभी हाल ही में केंद्र सरकार ने कुछ नियुक्ति करी है जिसमें अतीश चंद्र जी को भारतीय खाद्य निगम के नए अध्यक्ष और एमडी बनाया है। इसके बारे में हम थोड़ा जान लेते हैं कि केंद्र सरकार ने हाल ही में वरिष्ठ आईएएस सौरभ गर्ग को उड़ाई का नया सीईओ बनाया है। ठीक है, इसके अलावा महाराष्ट्र कैडर के 1991 बैच के आईएएस अधिकारी संजीव कुमार को भारतीय विमानपत्तन प्राधिकरण का चेयरमैन बनाया गया है। ठीक है, साथ ही साथ 1994 के आईएएस अधिकारी अतीश चंद्र, जिनको हम देख रहे हैं, इनको भारतीय खाद्य निगम का चेयरमैन या फिर एमडी बनाया गया है। तो दो और याद रखना कि जो हमारे सौरभ गर्ग हैं उन्हें हाल ही में उड़ाई का सीईओ बनाया है और साथ ही साथ जो आईएएस अधिकारी संजीव कुमार हैं उन्हें भारतीय विमानपत्तन प्राधिकरण का नया चेयरमैन बनाया गया है। ओके, नेक्स्ट क्वेश्चन है, हाल ही में किसे वर्ष 2020 का महाराष्ट्र भूषण पुरस्कार मिला है? ये ऑप्शन दे रखे हैं, A Lata Mangeshkar, B Shreya Ghoshal, C Asha Bhosle या डी सुनिधि चौहान। तो ये मिला है आशा भोसले जी को। ठीक है, क्या है, महाराष्ट्र के द्वारा एक भूषण पुरस्कार वर्ष 1996 से शुरू किया गया। तो महाराष्ट्र सरकार एक भूषण पुरस्कार देती है जो कि 1996 में स्टार्टिंग हुई थी इसकी। और दिवंगत लेखक पुरुषोत्तम लक्ष्मण देशपांडे को पहली बार इस सम्मान से नवाजा गया था। तो फर्स्ट टाइम जो थे वो लेखक पुरुषोत्तम लक्ष्मण देशपांडे थे जिनको मिला था ये। और इसके बाद 1997 में लीजेंड सिंगर आशा भोसले को महाराष्ट्र भूषण पुरस्कार से सम्मानित किया गया। ठीक है, तो इसका आंसर हमारा हो जाएगा आशा भोसले। नेक्स्ट क्वेश्चन दे रखा है, हाल ही में किस राज्य ने भारत का पहला जानवरों का एम्बुलेंस नेटवर्क शुरू किया है? जानवरों के लिए नई एम्बुलेंस नेटवर्क किसने स्टार्ट किया? A Karnataka, B Jharkhand, C Andhra Pradesh या डी केरल। तो इसका आंसर हमारा हो जाएगा सी आंध्र प्रदेश ने। देखो, ये क्लिनिक 108 सेवाओं की तर्ज पर बनाए जा रहे हैं, है ना, ताकि यहाँ लाए जाने वाले हर ज़रूरतमंद जानवरों की मदद की जा सके। इस एम्बुलेंस नेटवर्क में कुल मिलाकर 175 मोबाइल एम्बुलेंस होंगी। इस सेवा को शुरू करने का मकसद हर जानवर को समय पर सही इलाज मिल सके। इसके लिए आंध्र प्रदेश सरकार ने पहला जानवरों का एम्बुलेंस नेटवर्क स्टार्ट किया है। तो इसका आंसर हो जाएगा हमारा सी, आंध्र प्रदेश। नेक्स्ट क्वेश्चन दे रखा है हमारा, प्रतिवर्ष विश्व क्षय योग दिवस कब मनाया जाता है? ए 24 मार्च को, 25 मार्च को, 20 मार्च को या 22 मार्च को। तो इसका आंसर होगा हमारा, ये हमारा बनाया जाता है हर वर्ष 24 मार्च को। नेक्स्ट क्वेश्चन है, कौन व्यक्ति हाल ही में विदेश मंत्रालय के नए प्रवक्ता बने हैं? ठीक है, ए ऑप्शन है तेजपाल शर्मा, बी है अरिंदम बागची, सी है अहमद खान और डी है रोहित ओलिया। तो इस ओलिया सॉरी, तो कौन है इनमें से जो कि हमारे विदेश मंत्रालय के नए प्रवक्ता बने हैं? तो इसका आंसर हमारा हो जाएगा अरिंदम बागची। ठीक है, तो देखते हैं अरिंदम बागची अनुराग श्रीवास्तव का स्थान लेंगे। तो अभी पूछ ले कि जो अरिंदम बागची हैं उन्होंने किसका विदेश मंत्रालय के कौन से पुराने प्रवक्ता का स्थान लिया, तो वो हमारे कौन होंगे? अनुराग श्रीवास्तव। ठीक है, इनका स्थान लिया है। और यह जो है वर्ष 1995 बैच के भारतीय विदेश सेवा प्राधिकरण बागची वर्तमान में विदेश मंत्रालय मुख्यालय के संयुक्त सचिव उत्तर के पद पर कार्यरत होंगे। और ये पहले भारतीय विदेश मतलब जो हमारी फॉरेन सर्विस है उसके अधिकारी रहे हैं, 1995 बैच के हैं, है ना। तो इसका आंसर हमारा है अरविंद बागची। नेक्स्ट क्वेश्चन दे रखा है हमारा, हाल ही में कौन इथेनॉल नीति को मंजूरी देने वाला भारत का पहला राज्य बना है? तो कौन सा राज्य ऐसा है जिसने इथेनॉल नीति को मंजूरी दी है? A option Kerala, B Tamil Nadu, C Assam या डी बिहार। तो ये जो हमारा इथेनॉल नीति को मंजूरी देने वाला राज्य बना है उसका आंसर हो जाएगा डी बिहार। बिहार कैबिनेट की बैठक में कुल 38 एजेंडों पर मुहर लगाई है अभी हाल ही में, जिन एजेंडों में नीतीश सरकार ने जो लगाई उसमें से एक हमारी यह इथेनॉल नीति है। उसमें डिजिटल मीडिया पर अलग नियमावली और इथेनॉल उत्पादन को लेकर और नई औद्योगिक नीतियों के बारे में बताया गया और साथ में शामिल किया गया है। उत्तर बिहार में बड़े पैमाने पर गन्ना उत्पादन होता है जैसा कि हमें पता है, ठीक है। बिहार वाले एरिया में कुछ चीनी मिल भी हैं, लेकिन जितनी चीनी मिल की ज़रूरत है उतनी चीनी मिलें बिहार में फ़िलहाल नहीं चल रही हैं। और बंद पड़े चीनी मिल की ज़मीनी का उपयोग बिहार सरकार इथेनॉल की फैक्ट्री लगाने के कार्य में करेगी और उसी के लिए ये इथेनॉल नीति आई है। तो याद रखना, तो ये जो है, ये जहाँ पे जो कारखाने हैं, जो चीनी मिल के कारखाने हैं, वो जो फैक्ट्रीज़ बंद पड़ी हैं और जो यूज़ में नहीं आ रहे हैं, अब उन्हें सरकार इथेनॉल की फैक्ट्री लगाने में काम लेगी, ठीक है। इसी बहाने चीनी मिलों के दिन भी बदलेंगे। ऐसी नीति बनाने वाला बिहार जो है हमारे भारत का पहला राज्य बना है, ठीक है।
नेक्स्ट क्वेश्चन दे रखा है, हाल ही में किसे वर्ष 2020 का गांधी शांति पुरस्कार मिला है? ठीक है, A Abdul Karim Khan, B Davidson Willey, Sheikh Mujibur Rahman या जीको अल्विरो, किसको मिला है? तो इसका आंसर हो जाएगा हमारा सी शेख मुजीबुर रहमान को। ठीक है, इनको जो है वर्ष 2020 का गांधी शांति पुरस्कार मिला है। हाल ही में 67 राष्ट्रीय फिल्म पुरस्कार में किसे सर्वश्रेष्ठ अभिनेत्री का पुरस्कार मिला? ए ऑप्शन है हमारा दीपिका पादुकोण, बी ऑप्शन है अनुष्का शर्मा, सी करीना कपूर या डी कंगना रनौत। तो इसका आंसर हमारा हो जाएगा डी कंगना रनौत को। ठीक है, वर्ष 2019 के लिए 67वें राष्ट्रीय फिल्म पुरस्कार के लिए जिसमें धनुष और मनोज वाजपेयी को संयुक्त रूप से सर्वश्रेष्ठ अभिनेता का, ठीक है, पुरस्कार मिला है। जबकि अगर जो अभिनेत्री पूछा जाए तो वो हमारी कंगना रनौत है, और कभी भी अगर एक्टर पूछे तो धनुष और मनोज वाजपेयी दोनों को संयुक्त रूप से मिला है ये अवार्ड। नेक्स्ट क्वेश्चन है, हाल ही में केंद्र सरकार ने किस नाम से गांव में एलईडी बल्ब उपलब्ध कराने की योजना की घोषणा की है? ठीक है, तो केंद्र सरकार के द्वारा एक योजना लाई गई जिसके तहत गांव में क्या करेंगे, एलईडी बल्बों को उपलब्ध कराया जाएगा। ठीक है, तो इस योजना का नाम क्या दिया गया है? ए ग्राम प्रकाश योजना, बी ग्राम उजाला योजना, सी ग्राम उदय योजना या डी ग्राम बल्ब योजना। ठीक है, तो इसका आंसर हमारा हो जाएगा बी ग्राम उजाला योजना। ओके, तो इसमें जिसका उद्देश्य गांव में सस्ती दर पर उच्च गुणवत्ता में एलईडी बल्ब उपलब्ध कराना है। इस प्रोग्राम के तहत सरकारी कंपनी एनर्जी जो हमारी ये जो EESL company है वो इसकी सब्सिडी प्रोवाइड कराएगी unit conservation energy service limited पर, जिससे गांव में 10 रुपये प्रति बल्ब की दर से ग्रामीण परिवारों को ये एलईडी बल्ब जो है उपलब्ध कराए जाएंगे। ठीक है, नेक्स्ट क्वेश्चन है, हाल ही में जारी मिलिट्री डायरेक्ट्स की रिपोर्ट के मुताबिक किस देश की सेना में सबसे ताकतवर सेना माना गया है? तो ऑप्शन है ए भारत, बी रूस, सी अमेरिका या डी चीन। तो इसका आंसर हमारा हो जाएगा, ये जो मिलिट्री डायरेक्ट्स की रिपोर्ट है इसमें चीन की सेना को ताकतवर सेना माना गया है। रक्षा मामलों की वेबसाइट है एक, मिलिट्री डायरेक्ट्स द्वारा जारी रिपोर्ट के मुताबिक चीन की सेना को दुनिया की सबसे ताकतवर सेना माना गया है।
इस सूची में भारतीय सेना को चौथा स्थान पूछा है। अगर आपसे पूछ ले कि मान लो चीन की सेना को फर्स्ट मिला तो भारत की सेना को कौन सा स्थान मिला है, तो याद रखिएगा इस भारत की सेना को चौथा स्थान मिला है। ठीक है, इस रिपोर्ट में अमेरिका 74 पॉइंट्स के साथ दूसरे नंबर पर रहा है, तो जो हमारा अमेरिका है वो सेकंड नंबर पर रहा है। इसके बाद 69 पॉइंट्स के साथ रूस तीसरे स्थान पर रहा है और जो भारत है वो फोर्थ स्थान पर रहा है। और जो भी कितने पॉइंट्स के साथ, 58 पॉइंट्स के साथ। तो याद रखो फर्स्ट नंबर पे हमारा आ जाएगा चाइना, सेकंड पे अमेरिका एंड थर्ड पे रूस है और फोर्थ नंबर पे ताकतवर सेना के मामले में हमारा भारत आता है। ओके, नेक्स्ट क्वेश्चन दे रखा है, प्रतिवर्ष विश्व जल दिवस वर्ल्ड वाटर डे कब मनाया जाता है? 20 मार्च को, 22 मार्च को, 24 मार्च को या 25 मार्च को? तो इसका आंसर हमारा हो जाएगा जो बनाया जाता है 22 मार्च को बनाया जाता है। ओके, तो यह दिवस प्रतिवर्ष दुनिया भर में पीने के पानी की आपूर्ति कराना और उसको महत्व को समझाना और उसके गुण मतलब कि उद्देश्य से 22 मार्च को मनाया जाता है। आंकड़ों की माने तो दुनिया में 1.5 लोगों को पीने का शुद्ध पानी नहीं मिल पा रहा है। ठीक है, जिसके तहत लोगों के अंदर जागरूकता जगाई जाए उसके लिए ये प्रतिवर्ष विश्व जल दिवस 22 मार्च को मनाया जाता है। ठीक है ना। साथ ही साथ जल संरक्षण का महत्व, साफ पीने योग्य जल का महत्व, इन्हीं सभी वजह से ये जो दिवस है हमारा वो मनाया जा रहा है 22 मार्च को। ओके, हाल ही में जारी वर्ल्ड हैप्पीनेस रिपोर्ट 2020 में भारत का कौन सा स्थान मिला है? ए 134वां, बी 139वां, सी 143वां और डी 146वां। तो इसका आंसर हमारा क्या हो जाएगा? इसका आंसर हमारा हो जाएगा जो हमें मिला है वो मिला है 139वां स्थान। ठीक है, यूनाइटेड नेशन सस्टेनेबल डेवलपमेंट है ना, जो सॉल्यूशंस नेटवर्क द्वारा जारी की गई एक वर्ल्ड हैप्पीनेस रिपोर्ट है। तो पहली बात तो हमें यही पता होना चाहिए कि वर्ल्ड हैप्पीनेस रिपोर्ट कौन जारी करता है। तो यूएन की रिपोर्ट है, यूएन आप इसे ऐसे बोल सकते हैं United Nation Sustainable Development. Okay, तो ये जो है ये हर साल वर्ल्ड हैप्पीनेस रिपोर्ट निकालती है और अभी हाल ही में 2021 में अभी इसने अपनी जारी की जो हैप्पीनेस रिपोर्ट है, जिसमें हमारे भारत का जो है 139वां आया है। वहीं अगर हम देखें कि जो फर्स्ट नंबर पे है वो कौन रहा है, वो 4 बार लगातार फिनलैंड रहा है। ठीक है, साथ ही साथ फिनलैंड को सबसे खुशहाल देश घोषित किया गया। कुल 49 देशों को इसमें शामिल किया गया था और जिसमें से भारत को 139वां स्थान मिला है।
भारत में रैंकिंग में पिछले साल इस बार मामूली सुधार हुआ है, क्योंकि जो लास्ट टाइम थी वो इसकी रैंकिंग 140 थी, अब जो इसकी रैंकिंग आई है वो 139 आई है। ओके, और टोटल इसमें कितने देशों में निकाला गया है तो 149, तो बहुत अच्छा तो आंकड़ा नहीं है, but okay. Okay, next question दे रखा है, हाल ही में सामिया सुलहू हसन किस देश की प्रथम महिला राष्ट्रपति बनी है? तो ए है केन्या, बी है ब्राज़ील, सी है नीदरलैंड और डी है तंजानिया। तो इसका आंसर हमारा हो जाएगा ये जो बनी है तंजानिया की बनी है। ठीक है, राष्ट्रपति जॉन मगुफुली के निधन के बाद अब क्या हुआ है, सामिया सुलूहू हसन तंजानिया की प्रथम महिला राष्ट्रपति बनी है। तो चूंकि ये इम्पोर्टेंट अपने आप में इसलिए हो जाता है क्योंकि तंजानिया जो है यहाँ पे पहली बार प्रथम महिला राष्ट्रपति जो है वो ये सामिया सुलूहू हसन बनी है। ठीक है, उन्होंने दार उस सलाम शहर के स्टेट हाउस सरकारी कार्यालय में राष्ट्रपति पद की शपथ ग्रहण की है। ओके, हाल ही में प्रसिद्ध व्यक्ति लो ओटेंस का निधन हुआ है, उन्होंने किसका आविष्कार किया था? तो ये जो लो ओटेंस हैं जिनका निधन हो गया है, उन्होंने किस चीज़ का आविष्कार किया है? ए है इंटरनेट, बी है ऑडियो कैसेट, सी है ट्यूबलाइट्स और डी है विद्युत मोटर। तो किस चीज़ का इन्होंने किया था? तो ये हो जाएगा हमारा बी, ऑडियो कैसेट्स का। इन्होंने क्या किया था, लो ओटेंस ने इसका आविष्कार किया था। तो दुनिया का पहला ऑडियो जो कैसेट आया बनाने वाले ये डच इंजीनियर थे जिनका नाम था लो ओटेंस, और इनका वर्ष 94 वर्ष की उम्र में निधन हो गया। ओटेन ने पहला कैसेट वर्ष 1963 में बनाया था, तो इनने सबसे पहले 1963 में कैसेट बनाया। ठीक है, इनके द्वारा कैसेट का आविष्कार किया गया जो कि दुनिया भर में 10,000 करोड़ कैसेट टेप इनके बिक चुके हैं। ओटेंस के इस आविष्कार ने संगीत की दुनिया में एक नई क्रांति लाई थी। नेक्स्ट क्वेश्चन है, हाल ही में किस फुटबॉल टीम ने ISL 2021 का खिताब जीता है? तो A Mumbai City, B FC Goa, C Bengaluru और डी केरला ब्लास्टर। तो इसका जो हमारा आंसर हो जाएगा वो हो जाएगा मुंबई सिटी। ठीक है, तो ये जो है हमारी मुंबई सिटी ने जो है हाल ही में फुटबॉल टीम का ISL 2021 का खिताब जीता है। हाल ही में कौन ओलंपिक के लिए क्वालिफाई करने वाली पहली भारतीय तलवारबाज बनी है? तो ये क्वेश्चन अपने आप इंपॉर्टेंट हो जाता है क्योंकि पहली बार क्वालिफाइड किया है तलवारबाजी के लिए, तो वो कौन है? कमला चौधरी, सुगंधा सिंह, रानी प्रताप या भवानी देवी। ठीक है, तो इसका आंसर हो जाएगा डी, भवानी देवी। इन्होंने क्या किया है, फर्स्ट टाइम क्वालिफाइड करा है ओलंपिक में, पहली भारतीय तलवार तलवारबाज बनी है। भवानी देवी इस साल होने वाले जो अभी ओलंपिक्स नेक्स्ट होने हैं वो टोक्यो में होने हैं, उनका टिकट हासिल कर लिया है भवानी देवी ने। ठीक है, इन खेलों के लिए क्वालिफाइड करने वाली पहली भारतीय तलवारबाज बन गई हैं। भवानी ने समायोजित अधिकारी रैंकिंग के आधार पर ओलंपिक क्वालिफिकेशन हासिल किया। विश्व रैंकिंग के आधार पर 5 अप्रैल 2021 तक एशियाई ओशियानी क्षेत्र के दो जगह थी। भवानी फिलहाल 45वें स्थान पर हैं और रैंकिंग के आधार पर वह एक स्थान हासिल करने में सफल रहेंगी। इस 27 साल की खिलाड़ी, जो कि इनकी उम्र लगभग 27 साल है, के आधिकारिक क्वालिफिकेशन पर मोहर 5 अप्रैल को रैंकिंग जारी होने पर लगेगी। अब नेक्स्ट क्वेश्चन है, प्रतिवर्ष राष्ट्रीय टीकाकरण दिवस कब मनाया जाता है? तो ये जो हमारा नेशनल वैक्सीनेशन डे है ना, वो कब मनाया जाता है? तो ए देख लेते हैं, 30 मार्च को, 15 मार्च को, 16 मार्च को या 18 मार्च को। ठीक है, तो इसमें हमारा जो आंसर हो जाएगा वो क्या होगा, 16 मार्च को। तो देखो अभी वैक्सीन और ये वायरस अभी ये बहुत करंट में है, तो याद रखना ये जो वैक्सीनेशन डे है, नेशनल वैक्सीनेशन डे, वो पूछ लेगा कि हमारे इंडिया में कब मनाया जाता है, तो आप आंसर दीजिएगा 16 मार्च को। और कब से बनाया जा रहा है ये, 1995 से बनाया जा रहा है। ठीक है, इस दिन भारत में साल 1995 में मुंह के जरिए सबसे पहले पोलियो वैक्सीन की पहली खुराक दी गई थी 16 मार्च 1995 को, जिस वजह से 2014 में जो है भारत पोलियो मुक्त हो पाया और इसी वजह से हम इस 16 मार्च को राष्ट्रीय टीकाकरण दिवस के रूप में मनाते हैं। ओके, नेक्स्ट क्वेश्चन दे रखा है, कौन T20 अंतर्राष्ट्रीय क्रिकेट में 3000 रन बनाने वाले प्रथम खिलाड़ी बने हैं? Ben Stokes, Chris Gayle, Virat Kohli या किरोन पोलार्ड? तो ये जो बने हैं अपने यहाँ के विराट कोहली जी ने 3000 रन बनाने वाले प्रथम खिलाड़ी बने हैं, वो भी T20 अंतर्राष्ट्रीय क्रिकेट में। ओके, इसके साथ ही कोहली सबसे तेज 12,000 रन बनाने वाले क्रिकेटर भी बन गए हैं और साथ ही साथ विराट कोहली ने 226 पारियां खेलकर उनमें सबसे तेज 12,000 रन बनाए हैं। इससे पहले यह रिकॉर्ड ऑस्ट्रेलिया के कप्तान रिकी पॉन्टिंग के नाम था। नेक्स्ट क्वेश्चन दे रखा है, हाल ही में कौन 28 ग्रेमी पुरस्कार अपने नाम करने वाली प्रथम महिला बन गई है? तो किसको 28वां ग्रेमी पुरस्कार मिला? ए है शकीरा, बी है बियॉन्स, ठीक है, सी है रिहाना या डी है मेडोना। तो ये जो बनी है ये हमारी बनी है बी बियॉन्से। ये जो बियॉन्से हैं 63वीं ग्रैमी अवार्ड के पॉप स्टार बियॉन्से ने इस साल चौथा और ग्रैमी पुरस्कार जीतकर सबसे अधिक 28 ग्रैमी पुरस्कार अपने नाम करने वाली पहली महिला बन गई हैं। इससे पहले ये जो रिकॉर्ड था ये सर जॉर्ज सॉल्टी जो कि हमारे ब्रिटिश के हैं, ठीक है, इन्होंने 31 ग्रैमी ग्रेमी अवार्ड जीतने का रिकॉर्ड बनाया था। नेक्स्ट क्वेश्चन है, हाल ही में जारी वर्ष 2020 की वैश्विक आर्थिक स्वतंत्रता सूचकांक में भारत को कौन सा स्थान मिला है? ए 101वां, 103वां, 105वां या 109वां? तो इसका आंसर हो जाएगा हमारा सी 105वां। तो जो वैश्विक आर्थिक स्वतंत्रता सूचकांक है, ग्लोबल इकोनॉमिक फ्रीडम इंडेक्स 2020, इसमें भारत को 26 स्थान नीचे खिसक कर 105वां स्थान मिला है। याद रखना हमारी यहाँ पे जो हालत है वो बहुत गिरी है, क्योंकि हम ना 126 स्थान नीचे गिर के 105वें नंबर पर आ गए हैं, है ना। इस ताज़ा सूची में हांगकांग और सिंगापुर प्रथम व दूसरे स्थान पर रहे। हांगकांग जो है प्रथम स्थान पर, जबकि सिंगापुर जो है दूसरे स्थान पर रहा। इस रिपोर्ट के अनुसार पिछले एक वर्ष ने सरकार के आकार, न्यायिक प्रणाली और संपत्ति के अधिकार, वैश्विक स्तर पर व्यापार की स्वतंत्रता, वित्त, श्रम और व्यवसाय के विनियम जैसी कसौटियों पर भारत की स्थिति थोड़ी खराब हुई है, क्योंकि हम जो है 26 स्थान पायदान नीचे गिर गए। हमारी मतलब 2019 में ज़्यादा बेहतर कंडीशन थी एज़ कम्पेयर टू 2020। तो जो हमारी रैंकिंग आई है वो कौन सी आई है? 105वां स्थान आया है। हाल ही में BBC Indian sports women of the year 2020 का पुरस्कार किसे मिला है ना? तो इसका ऑप्शन दे रखे हैं PV Sandhu, Harmanpreet Kaur, Aditi Chauhan या कोनेरू हम्पी। तो ये जो हमारा पुरस्कार मिला है हाल ही में, ये किसको मिल रहा है? कोनेरू हम्पी को मिला है, ठीक है। तो जो कोनेरू हम्पी हैं वो विश्व रैपिड शतरंज चैंपियन कोनेरू हम्पी हैं। इनका संबंध रैपिड शतरंज चैंपियनशिप से है, ठीक है। BBC Indian sports women of the year बनी। इसके अलावा लाइफ टाइम अचीवमेंट पुरस्कार अनुभवी एथलीट जो अंजू बॉबी जॉर्ज हैं उनको दिया गया है, ठीक है। और अंग्रेजी क्रिकेटर स्टार वैन स्टॉक्स को 19 वर्षीय भारतीय शूटर मनु भास्कर और जो emerging player of the year है ये इनको अवार्ड दिए गए इन लोगों को, ठीक है। नेक्स्ट क्वेश्चन, किस बॉलीवुड अभिनेता को वर्ष 2021 के फीफा अवार्ड से सम्मानित किया गया? परेश रावल, अमिताभ बच्चन, अनिल कपूर या शत्रुघ्न सिन्हा? तो इसका आंसर हो जाएगा हमारा अमिताभ बच्चन को, ठीक है। अमिताभ बच्चन का नाम जो है ये फिल्म हेरिटेज फाउंडेशन द्वारा नामित किया गया था इसमें, ठीक है। जो फिल्म निर्माता और आर्टिस्ट शिवेंद्र सिंह डूंगरवर द्वारा स्थापित एक गैर लाभकारी संगठन है जो भारत की फिल्मी विरासत के संरक्षण और इसका सारा प्रदर्शनी और अध्ययन के लिए समर्पित है। तो इसने जो है अमिताभ बच्चन को अभी सम्मानित किया है।
नेक्स्ट क्वेश्चन दे रखा है, हाल ही में किस बैंक ने महिला उद्यमियों के लिए स्मार्ट अप उन्नति नामक प्रोग्राम लॉन्च किया? तो ए SBI bank ने, HDFC bank ने, PNB bank ने या एक्सिस बैंक में। तो इसका आंसर हो जाएगा हमारा HDFC bank. ठीक है, तो निजी क्षेत्र में HDFC bank ने महिला उद्यमियों की सहायताओं के लिए सलाह कार्यक्रम स्टार्टअप उन्नति लॉन्च किया है। इस कार्यक्रम के तहत HDFC bank के वरिष्ठ महिला अधिकारी पूरे एक साल एक महिला उद्यमियों को उनके कारोबारी लक्ष्यों को हासिल करने की सलाह मशवरे के जरिए मदद करेंगी। ओके, नेक्स्ट क्वेश्चन है, हाल ही में किस राज्य में भारत का पहला वन चिकित्सा केंद्र खोला गया है? देखो अब ये कौन सा है वन का चिकित्सा केंद्र, तो ऐसा कौन सा राज्य है? ए उड़ीसा, असम, तमिलनाडु या उत्तराखंड। तो इसका आंसर हो जाएगा हमारा डी उत्तराखंड। ठीक है, यहाँ पे पहला वन चिकित्सा केंद्र खोला गया। लोगों को प्रकृति के सीधे संपर्क से लाकर उन्हें स्वस्थ बनाने की अवधारणा पर आधारित भारत का पहला वन चिकित्सा केंद्र फॉरेस्ट मेडिकल सेंटर उत्तराखंड के रानीखेत के निकट कालिका में जनता के लिए शुरू कर दिया गया है। यह जो चिकित्सा केंद्र है ये चीड़ की यहाँ पे बहुतायत वाले जंगल में बनाया गया, क्योंकि विभिन्न अध्ययनों में पता चला है कि जो चीड़ का वृक्ष होता है ना, विभिन्न बीमारी वाले प्राणियों से बचने के लिए कुछ तेलीय तत्व निकालते रहते हैं। ओके, नेक्स्ट क्वेश्चन है हमारा, प्रतिवर्ष पूरे भारत में जन औषधि दिवस कब मनाया जाता है? 7 मार्च को, 8 मार्च को, 10 मार्च को या 5 मार्च को? तो इसका आंसर हमारा हो जाएगा ए 7 मार्च को। ठीक है, इस दिवस को मनाने का उद्देश्य देश के लोगों को जेनरिक दवाओं के प्रति जागरूक और विश्वास पैदा करना है। ठीक है, यह दिन प्रधानमंत्री भारतीय जन औषधि की उपलब्धियों को मनाने का दिन भी है। इस दिन को देश में लोगों को सरकार की स्वस्थ सेवाओं के प्रति जागरूकता फैलाने के उद्देश्य से बनाया जाता है। तो बस आप ये याद रखना कि ये जो है ये 7 मार्च को बनाया जाता है। किस शहर में हाल में भारत का पहला ट्रांसजेंडर कम्युनिटी डेस्क खुला है? तो A Jaipur, B Chennai, C Bhopal या डी हैदराबाद। तो इसका आंसर हमारा जो हो जाएगा वो हैदराबाद हो जाएगा। तो ये भारत का पहला ट्रांसजेंडर कम्युनिटी डेस्क यहाँ पर खुला है। ठीक है, नेक्स्ट क्वेश्चन दे रखा है, हाल ही में कौन भारतीय मूल की महिला New York federal reserve bank की मुख्य परिचालन अधिकारी एवं उपाध्यक्ष बनी है? तो A Azka Noor, B Mohini Das, C Noreen Hasan, D Preeti Gokhale. तो इसका जो हमारा आंसर है वो हो जाएगी, ये हमारी बनी है नोरीन हसन। ठीक है, तो उनका कार्यकाल 15 march 2021 से प्रारंभ हो गया है। वह न्यूयॉर्क फेडरल रिजर्व में दूसरे नंबर की अधिकारी होंगी।
ठीक है, वह अपने बैंक की ओर से फेडरल रिजर्व की खुले बाजार की गतिविधियों का निर्धारण करने वाली समिति में वोट देने वाले वैकल्पिक सदस्य की भूमिका भी निभाएंगी। ओके, नेक्स्ट क्वेश्चन दे रखा है, ईजी ऑफ लिविंग इंडेक्स 2020 में 10 लाख से अधिक आबादी वाले शहरों में किस शहर को शीर्ष स्थान मिला? तो सबसे पहले आपको पता होना चाहिए कि जो ईजी ऑफ लिविंग इंडेक्स है इसे कौन निकालता है? नीति आयोग के द्वारा प्रकाशित किया जाता है। ठीक है, और इसमें कौन सा पहले नंबर 10 लाख के अधिक आबादी वाले शहरों में किसका शीर्ष स्थान आया है? तो बी बेंगलुरु हो जाएगा। ठीक है, वहीं अगर हम बात करें कि 10 लाख से कम आबादी वाले शहरों में, तो इसमें शिमला का शीर्ष स्थान आता है। इसके साथ ही 10 लाख से अधिक आबादी वाले शहरों में बरेली, धनबाद और श्रीनगर सबसे खराब रैंकिंग मिली है इनकी, जिसमें हम सबसे ज़्यादा कहें तो बरेली और धनबाद में। ठीक है, वहीं बिहार और मुजफ्फरनगर आखिरी नंबर पर आते हैं। किस राज्य में भारत की पहली engineering research and development policy launch की गई है? पंजाब, उत्तर प्रदेश, गुजरात या कर्नाटका? तो ये जो की गई है इंजीनियरिंग रिसर्च एवं डेवलपमेंट पॉलिसी, ये कर्नाटक की सरकार के द्वारा की गई। ठीक है, तो बेंगलुरु नगरीय जिले के अलावा मल्टीनेशनल कॉरपोरेशन MNC संस्थाओं को 2 करोड़ रुपए तक किराए की 50% प्रतिभूति की पेशकश की जाएगी। तो ये जो है engineering research and development policy ये स्टार्ट की गई कर्नाटका में। नेक्स्ट क्वेश्चन है, हाल ही में किसे संसद टीवी का प्रथम CEO नियुक्त किया गया है? तो जो हमारी संसद टीवी आती है ना, उसमें पहली बार प्रथम CEO कौन नियुक्त किए गए हैं? आयुष प्रताप, जेके जगदीशन, रवि कपूर या योगेश भट्ट? तो इसका आंसर हो जाएगा रवि कपूर जी। ठीक है, तो जो रवि कपूर हैं वो भारतीय प्रशासनिक सेवा IAS के रिटायर्ड अधिकारी रहे हैं। रवि कपूर को 1 साल के लिए संसद टीवी का मुख्य कार्यकारी अधिकारी बोले तो CEO नियुक्त किया गया है। रवि कपूर 1 मार्च से अपना ये जो पद है वो संभाल लेंगे। ठीक है, तो यहाँ पर ये आज के हमारे करंट अफेयर ख़त्म होते हैं। अगर मेरा वीडियो आपको पसंद आया हो तो प्लीज़ लाइक करें, शेयर करें, सब्सक्राइब करें। Thank you so much.